Hello friends, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Lohe ki chaukhat के बारे में। आपने देखा होगा कि बहुत से घरों में आजकल क्या है, चाहे वो विंडो के लिए हो या फिर Door frame के लिए हो, Lohe ki chaukhat इस्तेमाल करने लगे हैं, जिसको होलो आयरन पाइप की चौखट भी बोलते हैं। यहाँ इस वीडियो में मैं आपको इसके रिगार्डिंग कुछ बातें बताने वाला हूँ जो कहीं ना कहीं आप भी अपने घर में बनाने की सोच रहे हैं तो आपको काफ़ी हेल्प करेंगी। जैसे अगर हम बात करें तो भाई आपको किस गेज में ये बनानी चाहिए है, साथ ही अगर हम इसकी बात करें इसके बनाने का क्या रेट रहता है वो भी हम कवर करने वाले हैं। और साथ ही हम अगर बात करें तो किस कंपनी के आपको इस्तेमाल करनी चाहिए, अगर लोकल आप ले रहे हैं तो क्या रेट पड़ जाएगा, अगर आप किसी अच्छी कंपनी के ले रहे हैं तो लमसम क्या रेट पड़ जाएगा, वो सब इस वीडियो में मैं आपको कवर करने वाला हूँ, तो काफ़ी आपको हेल्प मिलेगी। सो वीडियो में एंड तक बने रहना। देखो यहाँ पे जो आप ये चौखट देख पा रहे हैं, बेसिकली ये अभी है तो होल होल आयरन पाइप लोहे की है, लेकिन ये जब पेंट वगैरह सब हो जाएगा ना तो आपको बिल्कुल भी ऐसा लगेगा नहीं कि यार ये लकड़ी की है। किसी घर में नए आए आए बंदे को ये एहसास भी नहीं होगा जब तक वो इसको आवाज़ मतलब छू के या कुछ उसमें आवाज़ करके ना देखे। तो यहाँ पे दोस्तों आपको सिंगल पायदान की भी चौखट मिल जाती है, डबल पायदान की भी। अब सिंगल पायदान क्या होता है जिसमें हम सिर्फ एक ही दरवाज़ा लगा सकते हैं, और डबल पायदान हमारा वो होता है जिसमें हम दो तरह दोनों साइड से दरवाज़ा लगा सकते हैं। अगर आप सिंगल पायदान की लगाते हैं तो आपका थोड़ा वेट कम रहता है, और थोड़ा अगर आप डबल पायदान में पहुंच जाते हैं तो थोड़ा वेट ज़्यादा हो जाता है। यहाँ पे अगर हम बात करें इसके गेज की तो आप 16 से 18 गेज के आसपास ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। तो हम हम बात कर लेते हैं कि भाई देखो, अगर हम हमारा जो तीन बाई सात का दरवाज़ा होता है वो लमसम कितना वज़न में बन जाता है, जो कि एक स्टैंडर्ड दरवाज़ा होता है, तो वो तीन बाई सात में अगर आप सिंगल पायदान का दरवाज़ा बना रहे हो तो वो 25 से 30 केजी के आसपास पहुंच जाता है, ठीक है। और अगर हम बात करें डबल पायदान में तो आप 35 से 40 के आसपास पहुंच जाता है, जिसमें हमारे दोनों साइड से दरवाजे लग सकते हैं। तो ये चीज़ें हमारे वज़न के ऊपर और किस तरीके से आप बना रहे हैं उस चीज़ पर भी डिपेंड करती है, और इसकी कॉस्ट भी इन दोनों ही चीज़ों पर डिपेंड करेगी। तो यहाँ पे दोस्तों अगर मैं बात करूँ, जो आप इसकी मोटाई देख रहे हैं ना, जहाँ पे हम दीवार की साइड में लगा के खड़ा करते हैं, तो देखो आप अगर सिंगल पायदान बनाओगे तो तीन से साढ़े तीन से चार इंची के बीच में इसकी जो बित है या मोटाई वो रखनी होती है, और डबल पायदान बनाओगे तो पाँच इंची इसकी मोटाई हो जाएगी। अब आप एक बात और कर लेते हैं कि भाई इसकी कॉस्ट क्या पड़ेगी। देखो अगर आप मार्केट में किसी भी दुकान पे जाके कहते हैं कि भाई हमें सिर्फ इस तरह की चौखट बना दो, एक लोकल कंपनी की, मतलब लोकल नहीं कह सकते हैं, ठीक होती है वो भी, तो वो आपको करीब अगर हम मैं मोटा मोटा बताऊं तो नब्बे से पचानवे रुपये पर केजी के हिसाब से बनाई जाएगी, ठीक है। अगर आप एक अच्छी ब्रांड कंपनी के पास पहुंच जाते हैं या उस कंपनी का ब्रांड मटेरियल लेके आप बनवाना चाहते हैं, जैसे कि अपोलो हो गया, ठीक है, ये तो एक तरह से लोहे की लोहे की इंडस्ट्री में काफ़ी अच्छा नाम है इसका अपोलो का, तो वो आपको सौ रुपये प्लस यानी कि 120 के आसपास पर केजी के हिसाब से ये बनाई जाएगी। तो ये एक रेट होता है लोहे की चौखट बनाने का, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं होती, आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को subscribe कर देना अभी तक नहीं गया तो। Thank you for watching. Video मिलता है अपने नेक्स्ट वीडियो पे। चैनल पे जाके और भी वीडियो डली हुई है तो जाके उनको देख लेना। आगे की वीडियो देखने के लिए प्लीज़ हमें सपोर्ट करें।